सो हे गाइस, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि शुगर के शुरुआती लक्षण क्या हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक नंबर दिखाना चाहता हूं जिससे कि आप इस वीडियो को और ज़्यादा सीरियस होकर के देखेंगे। इंडिया में टोटल सात करोड़ लोग जो हैं diabetes यानी शुगर की बीमारी का शिकार हैं। इस नंबर से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आपको कितना ज़्यादा सीरियस होने की ज़रूरत है। इस वीडियो को आप बिल्कुल ही सीरियस वे में होकर के देखिए। इस वीडियो में आगे मैं आपको बताने वाला हूँ इस शुरुआती लक्षण यानी टॉप फाइव ऐसे लक्षण के बारे में जो लक्षण आपको दिखाई देते हैं तो कहीं ना कहीं आपको diabetes की बीमारी है। ओके, तो हाल ही फिलहाल में diabetes के कुछ नए लक्षण भी दिखाई दिए हैं, तो इस वीडियो में मैंने उन लक्षणों को भी कंपैरिजन करके बताया है। तो यहाँ पर इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए, पूरा अच्छी तरीके से आप, आपको समझ में आएगा कि आप किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपको diabetes की बीमारी है या फिर नहीं है। एक नंबर मैं और दिखाना चाहता हूँ जिससे कि आप इस वीडियो को और ज़्यादा सीरियस होकर के देखिए। इस पूरे वर्ल्ड में टोटल बयालीस करोड़ बीस लाख बंदे ऐसे हैं जिनको diabetes की बीमारी है। तो ये नंबर इतना बड़ा है, आप इस नंबर को देख सकते हैं, स्क्रीन पे मैं आपको शो भी कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको सीरियस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आइए जानते हैं कि diabetes के कौन-कौन से लक्षण हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ diabetes आखिर होता क्या है। आप सभी को जैसा पता है कि आपके बॉडी में इंसुलिन की कमी हो जाती है, आपकी बॉडी जो है इंसुलिन सही तरीके से प्रोड्यूस नहीं कर पाती, जिसकी वजह से आपको diabetes की बीमारी होती है। तो diabetes होने के काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं, तो वो हम अलग वीडियो में बात करेंगे। आज हम बात करते हैं कि diabetes के कौन-कौन से लक्षण हैं। यहाँ पर जो सबसे पहला सबसे बड़ा जो लक्षण आता है कि आपको पैरों में कुछ अंतर दिखाई दे सकता है। आपको एक दो हफ्ते से आपके पैरों में कुछ ना कुछ आपको प्रॉब्लम, आपको कुछ ना कुछ सिम्टम दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ दिखता है तो आपको कहीं ना कहीं diabetes की बीमारी है। कुछ अंतर यानी कि जैसे आपके पैरों में सूजन हो सकता है, आप जब मॉर्निंग उठते हैं तो आपके पैरों में दर्द होता है। ये सारे जो सिम्टम्स हैं ये आपकी बॉडी में हो रहे हैं। आप इस चीज़ को खुद ही एनालिसिस कर सकते हैं, खुद ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं और आप जो हैं आप बाकी के जो मैं लक्षण बताऊंगा उनको कंपैरिजन करके आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि आपको diabetes की बीमारी है या फिर नहीं है। यहाँ पर जो दूसरा सबसे बड़ा लक्षण है वो ये है कि आपको बार बार पेशाब आता है। तो इसी के कंपैरेटिव अगर हम अनदर लक्षण बात करें कि आपको बहुत ज़्यादा फिर प्यास भी लगेगी, तो ये बहुत ही कॉमन सिम्टम है। आपने स्टार्टिंग से सुना भी होगा कि आप, आप बार बार पेशाब जाते हैं तो यानी आपको diabetes यानी आपको शुगर की बीमारी होना स्टार्ट हो गई है। तो इस चीज़ को आप नोटिस कर सकते हैं। ये जो है एज के हिसाब से भी मैटर करता है, लेकिन आजकल तो diabetes की बीमारी बीस साल की उम्र के बच्चों को भी हो रही है और पच्चीस साल को भी हो रही है, तीस, पैंतीस, चालीस, ऑलमोस्ट diabetes की बीमारी इतनी डे बाय डे इतनी बढ़ती जा रही है। तभी मैंने आपको स्टार्टिंग में नंबर दिखाया। तो आप इस चीज़ को देख सकते हैं, नोटिस कर सकते हैं कहीं आप बार बार पेशाब तो नहीं जा रहे। जो थर्ड सबसे बड़ा लक्षण आता है यहाँ पर, आपको जब घाव होता है, फुंसी होती है, कोई भी वो चीज़ जल्दी भर नहीं रही, वो जल्दी घाव ठीक नहीं हो रहा, तो ये सबसे बड़ा लक्षण है। आप इस चीज़ को नोटिस कर सकते हैं कि diabetes का बहुत बड़ा लक्षण होता है कि आपको हाल ही फिलहाल में एक दो हफ्ते पहले कहीं ना कहीं अगर फेस पे पिंपल्स हुआ होगा, वो पिंपल आपका ठीक ही नहीं हो रहा, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, तो आप अदर सिम्टम को कंपैरिजन करके आप एनालिसिस कर सकते हैं कि कहीं आपको diabetes की बीमारी तो नहीं होगी है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं, आप नोटिस कर सकते हैं। जो फोर्थ सबसे बड़ा लक्षण आता है कि आपको आंखों पे जोर देना पड़ रहा है, आपको दबाव देना पड़ रहा है, तो ये सबसे ज़्यादा सिम्टम आफ्टर फोर्टी एज के बाद सो होता है कि आपके आंखों में दबाव सो हो रहा है। आप जब न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या फिर आप जब कैलेंडर पढ़ते हैं, आप फ़ोन देखते हैं, तो आपको ज़्यादा लाइटिंग की ज़रूरत पड़ती है, आपको आंखों पर दबाव देना पड़ता है, आंखों पर जोर देना पड़ता है, आपकी आंखों में दर्द होता है। तो ये सारे सिम्टम आप नोटिस कर सकते हैं। ओके, जो फिफ्थ सबसे बड़ा लक्षण है होता है वो ये है कि आप जो है थका थका सा महसूस करेंगे। आप जब सुबह उठेंगे तो आपकी बॉडी जो है बिल्कुल लेज़ी होगी, आपकी बॉडी जो है रिस्पॉन्स नहीं करेगी, आप जो है काफ़ी ज़्यादा वीकनेस सा फील करेंगे। तो ये लक्षण भी आप नोटिस कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि diabetes के कुछ अन्य लक्षणों के बारे में, जैसे कि आपको हार्ट बीट जो है आपका तेज़ हो सकता है, आपको सिर में दर्द रह सकता है, आपका वज़न जो है आप नोटिस करोगे दो चार हफ्तों से आपका वज़न जो है धीरे धीरे कम हो रहा है या फिर आपका वज़न तेज़ी से कम होना स्टार्ट हो गया है, तो आप अपने कपड़ों की मदद से इस चीज़ को नोटिस कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको बेचैनी, कपकपी रहती है या फिर आपको जो भूख है वो ज़्यादा लगती है। तो ये diabetes के कुछ अन्य लक्षण थे, इस चीज़ को भी आप नोटिस कर सकते हैं। तो आपको दो से तीन लक्षण अगर आपको दिखाई दे रहे हैं तो आप कृपया करके doctor से ज़रूर कांटेक्ट करें, या फिर आपको इनमें से कोई एक भी लक्षण दिखाई दे रहा है तो फिर भी आप doctor से कंसल्ट करिए। क्या पता diabetes की बीमारी ना हो, कोई और बीमारी हो। तो बीमारी होने से पहले आपकी बॉडी खुद अलर्ट भेजती है, खुद सिग्नल भेजती है, आप उसको बस आइडेंटिफाई करिए, उसको आप पहचानिए, इग्नोर मत करिए। ओके, तो इस वीडियो में मैंने आपको टोटल टॉप फाइव लक्षण बताए diabetes के, कौन-कौन से हैं। इस चीज़ को आप देखिए, मैं स्क्रीन पे सारा कुछ डिस्प्ले कर रहा हूँ, आप अच्छी तरीके से पढ़िए, अच्छी तरीके से एनालिसिस करिए। और इसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि अन्य लक्षण भी टॉप फाइव अन्य लक्षण मैंने आपको बताए। तो आपको अगर ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मैं अपने चैनल पर इसी से रिलेटेड जो है वीडियो डालता रहता हूँ कि ताकि आप अपनी लाइफ में हेल्थ से रिलेटेड अपडेट रहें, आप अपनी हेल्थ को ठीक रखें। आपको कोई भी सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैं इंस्टाग्राम की आईडी डिस्प्ले कर रहा हूँ, आप वहाँ मुझे जाकर के मैसेज कर सकते हैं। तो बस फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.